Yes, hello everyone, very good morning, very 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 good morning. आप सभी को क्लास में स्वागत है आप सभी का। तो आप सभी का स्वागत है। और देखो कल बहुत बहुत धुआंधार स्पोर्ट्स को लेकर हुआ है। वो ये हुआ है कि first time under 19 women's world cup organise किया गया था। ये वर्ल्ड कप जो है ये साउथ अफ्रीका में चल रहा था और वहाँ पर हमारी टीम, टीम इंडिया ने बिल्कुल धमाका कर दिया है ना। तो हमारी टीम जीत चुकी है। फर्स्ट वर्ल्ड कप था और इंग्लैंड को फाइनल्स में हराने के बाद हमारी टीम जीत चुकी है under 19 women world cup, right. तो कॉन्ग्रेचुलेशंस टू टीम इंडिया। और दूसरा जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ रहा, न्यूज़ मतलब स्पोर्ट्स को लेकर, वो ये था कि आप जानते हैं कि नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियन ओपन, देखो चार ग्रैंड स्लैम होता है, अगर आप वर्ल्ड मैप के अकॉर्डिंग देखेंगे तो सबसे ईस्ट में ऑस्ट्रेलिया आता है, उसके बाद ऐसे ऊपर जाने पे फ्रांस आता है, फिर विम्बलडन यानी कि लंदन आता है और उसके बाद अमेरिका आता है, राइट। तो यहाँ पर सबसे पहला जो मैच हुआ वो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है और नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत लिया है। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट मैचेस रहे। और कल टीम इंडिया मेन टीम की मैच चल रही थी न्यूजीलैंड के साथ, उसमें क्या हुआ वो आप मुझे बताइए क्योंकि आप इसमें ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, ठीक है। तो let's begin the session. Very good morning everyone. और मौसम बहुत ही अच्छा है, सुहाना मौसम जिसको कहते हैं, लेकिन विंटर्स के लिए, विंटर्स के हिसाब से थोड़ा सा खतरनाक है क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हो चुकी है। अच्छा, एक बात मुझे बताइएगा आप लोग कभी सोच के कि ऐसा क्यों होता है कि बारिश होने के बाद, बारिश होने के बाद ठंड जो है वो बढ़ जाती है? बारिश होने के बाद ठंड क्यों बढ़ जाती है? ऐसा है क्या कि क्लाउड्स या उसके कुछ एयर पार्टिकल्स ने हीट कैप्चर किया होता है और एक बार जब बारिश हो जाती है तो वो सारे हीट रेडिएट बैक हो जाते हैं, टेरेस्टेरियल रेडिएशन उसको कहते हैं, यानी कि लैंड रेडिएशन से लॉन्ग वेव से निकलकर हीट जो है वो अर्थ से स्केप हो जाती है। ऐसा होता है क्या? हवा में पानी का मात्रा मिल जाता है। अच्छा, world record number six versus New Zealand और मैच टी ट्वेंटी, ठीक है, चलिए ठीक है। तो ये सारी जानकारी आप मुझे दीजिएगा, तब तक मैं सेशन को स्टार्ट करती हूँ। Current affairs, देखिए ये सिंटी और सिंटू जो हैं वो लोग यहाँ आ चुके हैं, हम लोग भी स्टार्ट करते हैं। देखिए ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी को आपका रिपब्लिक डे मनाया गया, तो I was, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको मैंने नोट किया है, उसका एक फॉर्मेट निकाला है और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आ सकता है आपके एग्जाम में इस बार, इस साल के 26 जनवरी से, उसको हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो इंडिया ने अपना सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे मनाया। पहला तो सवाल यही आएगा कि 2013 में हमने कितनावा रिपब्लिक डे मनाया। तो अगर आप 26 जनवरी 1950 को पहला रिपब्लिक डे मान के चलेंगे गाइस, तो इस बार हमने चौहत्तरवा यानी कि सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे मनाया। कितने लोगों को ये बात पता थी कि इसमें कंफ्यूजन था? मैम साउंड सही नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है। एक बच्चा कह रहा है मैम आवाज़ नहीं आ रही सही। तुमको मेरी आवाज़ सही नहीं लग रही कि टेक्निकली साउंड सही नहीं लग रहा? बाकी बच्चे कह रहे हैं कि साउंड तो अच्छा है, पता था आप लोगों को ये बात, पता था, बहुत अच्छी बात है। अब अगला बात ये है कि क्यों संविधान दिवस म-, क्यों ये रिपब्लिक डे मनाया जाता है। संविधान दिवस हम मनाते हैं 26 नवंबर 1949 को, क्योंकि लिख कर इस दिन हमारा संविधान समाप्त हुआ था। ये बात कितने बच्चों को पता है? और क्योंकि इस दिन से संविधान को हमने लागू किया था 26 जनवरी 1950 में, तो इसीलिए हम इस दिन गणतंत्र दिवस, गणतंत्र दिवस मनाते हैं, रिपब्लिक डे मनाते हैं, राइट। और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इशू किया था एक डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन किस चीज का? इंडियन इंडिपेंडेंस का। जब आप पढ़ते हैं 26 जनवरी 1930 के बारे में, तो आप लाहौर के, ये इतिहास का सवाल है, पूछा जाता है कि लाहौर में जो सेशन हुआ था रावी नदी के किनारे झंडा फहराकर किसने पूर्ण स्वराज की मांग की थी? तो 1929 में आप सभी जानते हैं कि जो सेशन चलता था वो दिसंबर के महीने में चलता था हमेशा। तो 1929 में दिसंबर के महीने में सेशन चला था जिसको हम लाहौर सेशन कहते हैं। और लाहौर सेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या किया था? पूर्ण स्वराज की मांग की थी। किस दिन? तो 26 जनवरी 1930 में ये मांग की गई थी और इसी दिन को हम लोगों ने क्या किया, सिलेक्ट कर लिया रिपब्लिक डे के लिए। ठीक है, हर बार हम चीफ गेस्ट बुलाते हैं और इस बार हमारे जो चीफ गेस्ट रहे वो अब्दुल फताह अल सीसी रहे, जो कि प्रेसिडेंट है इजिप्ट के। ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। इस बार बहुत अच्छी चीज़ क्या हुई कि वीआईपी पास नहीं था, फर्स्ट लाइन में देश के सेवाकर्मी यानी कि रिक्शा वालाज या लेबर्स या सफाई कर्मचारी को बिठाया गया था, है ना। तो अब यहाँ पे है कि उन्नीस सौ ये 2023 में क्या हुआ, बहुत सारी इवेंट्स पहली बार हुई। तो आपसे पूछा जा सकता है कि पहली बार कौन-कौन से इवेंट्स हुए हैं, है ना। बिल्कुल सीआरपीएफ और सीआईएसएफ और बाकी अलग-अलग एग्जाम के लिए Current Affairs का कोई जाति धर्म नहीं होता है, ये सारे एग्जामिनेशन के लिए होता है। प्लीज इसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। This was the first Republic Day celebration, पहला ये रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन है जो कि एट the कहाँ पे हुआ, राजपथ का नाम बदल दिया गया है ना, इसका नाम कर्तव्य पथ रखा गया है। तो पहली बार कर्तव्य पथ में ये हुआ celebration, hosted at the ceremonial boulevard after Rajpath was named at Kartavya Path. तो कभी भी स्टेटमेंट में लिखा जाएगा कि 2023 was the first Republic Day celebrated on Kartavya Path, तो आप कंफ्यूज मत कर जाइएगा कि ये तो सेवेंटी फोर्थ है तो फर्स्ट क्यों लिखा गया है, क्योंकि आज तक हमने राजपथ पे मनाया था, राजपथ का नाम बदल के हमने कर्तव्य पथ कर दिया है। पहली बार ऐसा हुआ कि 12 विमेन राइडर, क्या हुआ, 12 Women rider were part of BSF, border security force के ये पार्ट थे और ये कैमल कॉन्टिजेंट के थे, ठीक है। कैमल क्यों? क्योंकि आपको पता है कि बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है ना, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ये पाकिस्तान और बांग्लादेश के बॉर्डर पे लगती है। जब ये पाकिस्तान के बॉर्डर पे लगती है तो राजस्थान में तो रेत है, जैसलमेर में तो रेत है, राइट। तो रेगिस्तान में ऊंट चलता है, शिप ऑफ द डेजर्ट भी कहते हैं इसको। और यहाँ पर 12 विमेन राइडर थी एंड 16 मार्च कॉन्टिजेंट्स, 16 मार्च कॉन्टिजेंट ऑफ आर्म्ड फोर्सेस। तो पहली बार 12 विमेन जो हैं वो बीएसएफ को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रही थी और 16 विमेन मार्च की कॉन्टिजेंट में आर्म्ड फोर्सेस में, ठीक है। The old howitzer, howitzer with, with twelve, with 25 pounder guns, ठीक है। Old howitzer with 25 pounder guns were traditionally thundered around 21 gun. तो एक ही तोपों की सलामी जो आप सुनते हैं, 21 gun salute during the Republic Day were replaced by 105 mm Indian field guns. तो देखिएगा अभी तक हम 21 तोपों की सलामी देते थे और 21 तोपों की सलामी हम कैसे देते थे? तो हॉइट्जर जो कि 25 पाउंडर गन्स होते थे, है ना, तो इससे हम क्या करते थे, 21 तोपों की सलामी देते थे। अब हम 21 तोपों की सलामी किससे देंगे? 105 mm इंडियन फील्ड गन से देंगे। किससे देंगे? 105 mm इंडियन फील्ड गन से अब हम 21 तोपों की सलामी देंगे। समझ में आ रहा है, है ना? मैं सारे कमेंट्स देख रही हूँ, मुझे बस एक बार बताने दीजिए। सीआरपीएफ बाकी अलग अलग एग्जाम के लिए ये है और जो भी एग्जाम जब भी होगा आपको मैं बता दूंगी। A team of daredevils, daredevils की एक टीम चली, मोटरसाइकिल राइडर्स थे ये, और ये कहाँ से? तो ये कॉप ऑफ सिग्नल से चली और ये को लेड बाय विमेन ऑफिसर्स। तो डेयर डेविल मोटरसाइकिल राइडर्स थे और ये विमेन ऑफिसर्स भी इसमें थी। 9 राफेल एयरक्राफ्ट और, और, आर, और नेवी का जो आई एल थर्टी एट है इसने एयर शो में पार्टिसिपेट किया। तो राफेल हमने लिया है फ्रांस से और नेवी I L thirty eight ने पार्टिसिपेट किया एयर शो में। इसके अलावा जो I L thirty eight है, इसके अलावा बहुत सारे फॉर्मेशंस बने, पिछले बार भी बने थे, जैसे भीम फॉर्मेशन और बजरंग फॉर्मेशन को भी शोकेस किया गया कर्तव्य पथ में, ठीक है। फिर आप जानते हैं कि पहली बार ऐसा हुआ था कि प्रेसिडेंट कोई अरब रिपब्लिक से आए थे, अरब रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट से, इनका नाम है अब्दुल फताह अल सीसी, ये चीफ गेस्ट बने हमारे। और साथ ही साथ एक मिलिट्री कॉन्टिजेंट आया कहाँ से, तो ये इजिप्शियन आर्मी से आया और इसने रिपब्लिक डे में पहली बार पार्टिसिपेट भी किया।
During the beating retreat ceremony, beating होती है ना, बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी होती है 2023 की, और 3D anamorphic projection for the first time on the facade of north and south block बनी। तो 3D projections भी बनाए गए, राइट। उसके बाद आप जानते हैं कि अग्निवीरों को भी अब डाला गया है परेड में, तो बहुत सारे बच्चे अग्निवीर की तैयारी करते हैं, उनको भी डाला गया है। और पहली बार पता है तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने भी अपनी झांकियां ये लेकर आए थे। First time narcotics control bureau भी अपनी झांकी लेकर आए थे। आज तक नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो अपनी झांकी लेकर नहीं आए थे, ठीक है। चले, तो अब पहला सवाल आपका ये है कि इंडिया ने सेलिब्रेट किया है कितनावा गणतंत्र दिवस? तो गणतंत्र दिवस हमारा कौन सा रहा? सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस रहा। क्लियर है? चलिए अगला सवाल आपका पूछा जा रहा है कि द्रौपदी मुर्मू जी ने, जो हमारी राष्ट्रपति हैं, जो हमारी प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने पद्मा अवार्ड को अप्रूव किया, तो कितने पद्मा अवार्ड्स दिए गए हैं ये आपने बताना है। बिल्कुल सही बात है, 106 पद्मा अवार्ड्स दिए गए हैं, जिसमें 91 पद्मश्री हैं, 9 पद्म भूषण है और 6 पद्म विभूषण है, ठीक है, 6 पद्म विभूषण है ये प्रदान किए गए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 106 पद्मा अवार्ड्स दिए गए हैं द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा, जिसमें से 6 क्या है, 6 टोटल आपके पद्म विभूषण है। भारत रत्न सबसे ऊपर होता है, सेकंड में पद्म विभूषण होता है, 9 हो गए आपके पद्म भूषण, 9 कितने हैं पद्म भूषण हो गए, और 91, 91 पद्मश्री हो गए। ये अवार्ड्स दिए गए हैं विमेन को, राइट। दो person from the category of foreigners या फिर एनआरआई उनको आप बोल सकते हैं, person of Indian origin, overseas origin, और 7 पोस्ट थॉमस। तो इसमें 2 लोग जो हैं वो एनआरआई के श्रेणी में आएंगे और 7 पोस्ट थॉमस यानी कि मरणोपरांत उनको दिए गए हैं ये अवार्ड। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि द्रौपदी मुर्मू जी ने इस साल गैलेंट्री अवार्ड्स कितने डिफेंस पर्सनल को दिया है, कितने डिफेंस पर्सनल को गैलेंट्री अवार्ड से नवाजा गया है? तो टोटल कितने, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है वैसे, है ना, प्रेसिडेंट मुर्मू जी ने 412, 412 टोटल कितने रहे गैलेंट्री अवार्ड्स, राइट। तो प्रधान, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने क्या किया है, 412, 412 गैलेंट्री अवार्ड दिया। कब? एक दिन पहले ही दे दिया गया था 25 जनवरी को, जिसमें कीर्ति चक्र भी है, 15 शौर्य चक्र है, 6 कीर्ति चक्र दिया गया है, 15 शौर्य चक्र दिया गया है आर्म फोर्सेस पर्सनल को, और ये आपके on the eve of seventy fourth Republic Day ये दिया जाता है। इसमें बार से लेकर सेना मेडल जो कि गैलेंट्री मेडल है, 92 सेना मेडल हैं, जिसमें से चार मरणोपरांत यानी कि शहीद होने के बाद पोस्ट थॉमस दिया गया है, एक नाव सेना मेडल भी दिया गया है, सात वायु सेना मेडल दिया गया है, 29 परम विशिष्ट सेवा मेडल भी दिए गए हैं। तो ये आपको एक नज़र पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो who has won ICC cricketer of the year 2022? Cricketer of the year 2000, हाँ बिल्कुल कीर्ति चक्र दिया गया मेरे नाम पे, ठीक है। तो क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2022 किसने जीता है ये आप बताइएगा। बिल्कुल आंसर सभी का सही है कि बेन स्टोक्स ने जीता है। इंग्लैंड के कैप्टन हैं बेन स्टोक्स और ऑलराउंडर नैट सिक्वर, नैट स्विकर ये विमेन से इन्होंने जीता है ICC cricketer of the year award, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो मेन में बेन स्टोक्स और नैट स्किवर, नैट स्किवर जो हैं इन्होंने विमेन में ICC cricketer of the year award जीता है। स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया है first mission Olympic cell meeting outside Delhi. तो ओलंपिक की मीटिंग चलेगी, पहली बार ऐसा हुआ है कि ये दिल्ली में नहीं होकर कहीं और होने वाली है। तो आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि कहाँ होने वाली है। ये होने वाली है भुवनेश्वर में। कहाँ पे? तो भुवनेश्वर में इंडियन ये ministry of youth affairs and sports की मीटिंग होने वाली है और ये ऑर्गेनाइज पहली बार कहाँ होगी? दिल्ली के बाहर। कहाँ? तो ये भुवनेश्वर में होगी। हमारा टॉप स्कीम चल रहा है। टॉप्स का मतलब होता है कि बहुत सारे प्लेयर जाते हैं ओलंपिक्स में लेकिन मेडल जीत कर नहीं आते हैं। मेडल जीतेंगे तभी ये पोडियम पे जाएंगे ना। तो टारगेट ओलंपिक पोडियम एथलीट्स जो है ये हमारी टॉप स्कीम चल रही है, इसको भी आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट सवाल आप देखेंगे, name of the world's first intranasal, यानी कि नाक से ऐसे सूंघना होता है, इंट्रानेजल होता है ये कोविड वैक्सीन। इसको अनवील किया गया है, इसका उद्घाटन किया गया है मिनिस्ट्री के द्वारा, हेल्थ मिनिस्ट्री द्वारा। और ये मिनिस्टर कौन है? डॉक्टर मनसुख मांडविया है। तो डॉक्टर मनसुख मांडविया ने एक ऐसा निकाला है, बेसिकली ये ट्रांसनेसल यानी कि इंजेक्शन नहीं लगेगा। तो ये कौन है? ये इनकोवैक, इनकोवैक ने निकाला, आप यहाँ पे देख सकते हैं इनकोवैक, राइट। तो इनकोवैक ने क्या किया है? तो इनकोवैक ने इंट्रानेसल निकाला है। ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड द्वारा ये डेवलप किया गया है और इसका कोलैबोरेशन चला है biotechnology industry research and assistance द्वारा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है इनकोवैक के बारे में। नेक्स्ट सवाल है, who took the charge as new general manager of central railway? तो जनरल मैनेजर कौन बने हैं सेंट्रल रेलवे के, केंद्रीय रेलवे के जनरल मैनेजर कौन बने हैं? तो इनका नाम क्या है?
बिल्कुल, तो नरेश नलवानी, नरेश नलवानी हमारा जो इंडियन रेलवे है ना, तो वो जोन्स में डिवाइडेड है, जैसे eastern railway, southern railway, central railway, northern railway. तो उस तरह से सेंट्रल रेलवे, सेंट्रल रेलवे में जो बने हैं जनरल मैनेजर, इनका नाम है नरेश नालवानी। इनका नाम आप ध्यान रखेंगे। ये एक सीनियर इंडियन रेलवे सर्विसेज के आई, आपको पता होगा कि यूपीएससी जब एग्जाम लेती है तो उसमें आईआरटीएस भी होता है, रेलवे सर्विसेज भी होते हैं। तो ये इंडियन रेलवे सर्विसेज के इंजीनियर हैं। 1985 बैच में इनकी बहाली हो चुकी थी और अब इनको जनरल मैनेजर बनाया गया है। वाह, जीएम के पोस्ट में। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का फिल्म फेस्टिवल चल रहा है। तो आप बताइए कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें इंडिया भी है, पाकिस्तान भी है, रशिया भी है, अभी ईरान को भी ऐड कर दिया गया है, चाइना तो है ही है ही क्योंकि शंघाई उसी का सिटी है, उसी के नाम पे है। तो ये फिल्म फेस्टिवल कहाँ चलेगा? तो फिल्म फेस्टिवल तो मुंबई में चलेगा, है ना। तो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल गोवा में होता है, शंघाई फिल्म फेस्टिवल जो चल रही है ये मुंबई में चल रही है और 27 से लेकर 31 जनवरी के बीच में ये किसके द्वारा, तो ministry of information and broadcasting इसको कंडक्ट करवा रही है। इसमें टोटल 57 फिल्म ये जो हमारे एससीओ कंट्रीज हैं, यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के कंट्रीज हैं, इसके 57 फिल्म्स को फीचर किया गया है। ठीक है, चलें नेक्स्ट। नेक्स्ट आप देखेंगे कि एक ऑरेंज फेस्टिवल नाम का उत्सव मनाया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इसका थर्ड एडिशन मनाया जा रहा है, तीसरी बार ये चल रहा है। तो आपने बताना है कि ऑरेंज फेस्टिवल जो है, ये ऑरेंज नारंगी, नारंगी बोलते हैं ना, हाँ, तो ये कहाँ पे मनाया जा रहा है? बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं नागालैंड, तो बिल्कुल सही बात है, नागालैंड तीसरा ऑरेंज फेस्टिवल मना रहा है, है ना। और ये कब से कब तक, तो 24 और 25 जनवरी की ये बात है। और कोहिमा, जो कि कोहिमा कैपिटल है नागालैंड का, यहाँ पर ये ऑरेंज फेस्टिवल मनाया जा रहा है क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा संतरा उगता है, राइट। चले नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल है कि कौन सा ऐसा कंट्री है जिसने अनवील किया है, जिसने उद्घाटन किया है किस चीज का, तो first commercial oil production drilling programme का, है ना। किस चीज का, तो ये बेसिकली देश पहली बार, किस देश ने पहली बार वाणिज्यिक की, यानी कि तेल को कमर्शियल वे में, अभी तक क्या हो रहा था कि तेल यहाँ पर जो भी निकल रहा था उसको यहाँ के लोग ही उसका इस्तेमाल कर रहे थे, तो अब इसको कमर्शियल वे में इस, आ, निकाला जाएगा और ड्रिलिंग के मदद से इसको निकाला जाएगा। तो आप सोच के ही बता सकते हैं, देखो ये आंसर युगांडा है, ठीक है। तो अरब दे, देशों में तो तेल निकलता है और ये लोग बाहर देशों में भी उसको भेजते हैं। बेटा यूएई कैसे होगा, वहाँ पे तो होता ही है। तो यहाँ पर आप देखेंगे 24 जनवरी 2023 को युगांडा में, युगांडा में क्या हुआ है, commission for its four planned four planned oil drilling rig, ठीक है, and started drilling the first production well. पहली बार ऐसा कुआं निकाला गया है जहां पे वो निकालेंगे तेल और तेल निकालकर ये दूसरे देशों में भी उसको भेजेंगे।
और ये बेसिकली युगांडा कहाँ पे है? तो ये अफ्रीका के Sahara desert. Uganda has one of the largest oil reserve of the Sahara desert, तो ये युगांडा, राइट। तो सहारा डेजर्ट में इसका भी पड़ेगा, जो इसका कुआं रहेगा, इसको आप याद रखिएगा। 20 साल पहले ही खोज लिया गया था तेल युगांडा में, लेकिन अभी तक खोजा मतलब निकाला नहीं गया था, ठीक है। चलें नेक्स्ट आप देखेंगे, who will train thousand Indian women, हजार इंडियन विमेन को ट्रेन किया जाएगा किस चीज के लिए? तो साइबर संगिनी, साइबर संगिनी, तो साइबर क्राइम ना हो, साइबर क्राइम ना हो इसके लिए। एडविल माइकल, बिल्कुल मैं आपका कमेंट देख रही हूँ, तो सभी बच्चों का कमेंट देखा जा रहा है। और एक है ओई हीरो, इनका नाम है, इनका नाम सुन के मुझे वो मूवी याद आ रही है, अभी मैंने इस वीकेंड देखा एक्शन हीरो, तो आपका नाम सुन के मुझे वही मूवी आ रही आ रही है याद, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ओप्पो इसका नाम है, Oppo India and governments service, जो गवर्नमेंट सर्विस सेंटर है, यहाँ पर हजार, यहाँ पर देखिए दस हजार लिखा हुआ है, हजार होनी चाहिए, है ना, हजार विमेन को ट्रेन किया जाएगा ministry of electronics and IT द्वारा, इनको साइबर संगिनी बनाया जाएगा। माइकल, हाँ बिल्कुल, सारे सारे मैं देख रही हूँ, सारे। रुक रही है क्लास? क्यों रुकेगी क्लास? क्लास बिल्कुल नहीं रुक रही है। देखिए हिमाचल प्रदेश एक बहुत ही प्यारा सा स्टेट है हमारा, यहाँ पर सबसे ज़्यादा परसेंट लोग अभी भी गांव में रहते हैं, ठीक है, और सबसे कम परसेंट लोगों का शहरीकरण हुआ है। इतना सुंदर है कि शहर और गांव का कोई मतलब नहीं है, सारे लोग सुंदरता एकदम नेचर के पास रहते हैं। तो हम लोग भी गए थे अभी हिमाचल प्रदेश। तो 25 जनवरी को इसका स्टेटहुड दिवस मनाया जाता है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश बहुत ही सुंदर सा हमारा स्टेट है और यहाँ पर 25 जनवरी को इसका स्टेटहुड डे मनाया जाता है, क्योंकि ये 1971 में स्टेट बना था, इसके पहले ये यूनियन टेरिटरी के नाम से जाना जाता था। तो ये है हिमाचल प्रदेश, इसको आप जान लीजिए। चलिए हॉलोकास्ट, हॉलोकास्ट क्या होता है? तो आपने सुना होगा कि पहले बहुत सारे ऐसे बातें आपने सुनी होंगी कि हिटलर ने बहुत लोगों को एक जगह बंद करके मतलब जला दिया या है ना, तो कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया, हॉलोकास्ट हो गया। तो बहुत ज़्यादा मात्रा पे जब नरसंहार होता है तो हम उसको हॉलोकास्ट कहते हैं। और हर साल ये 27 जनवरी को याद किया जाता है कि हॉलोकास्ट हुआ था। इस बार का थीम है home and belongings, home and belonging इस बार का थीम है। और आप जानते हैं कि यूनाइटेड नेशन ने international day of of commemoration in the memory of the victims of the Holocaust, Holocaust इसलिए मनाया, मतलब मनाया नहीं जाता, उस दिन याद करते हैं हम लोग, ठीक है।
तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो हमने किए। अब देखो कभी-कभी ना कंसेप्चुअल एग्जाम्स में आ रहे हैं सवाल। अब जैसे ये एक फोटो है, ठीक है, तो ये फोटो आपको क्या लगता है, ये जंगल है, ये किस चीज़ का फोटो है? देखो इसमें पेड़ पौधा है, मछली है, मछली है तो पानी होगा, तो पानी के अंदर एक तरह का जंगल है, तो जंगल और पानी दोनों ही है। तो ये किस, देखो अंडर वाटर बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं, ओशन कह रहे हैं, पानी कह रहे हैं, मछली कह रहे हैं, लेकिन वही बात है ना, ये जो शब्द है ये शब्द आपको नहीं पता है, इसीलिए आप लोग गलत बता रहे हैं, है ना। तो देखते हैं कि शब्द, वो शब्द क्या इस्तेमाल करेंगे इसके लिए। नहीं, अभी तक मुझे एक भी सही आंसर नहीं, मेरीन भी नहीं आंसर, ओशन भी नहीं है। एक बच्चा मेरे को जलपरी का फोटो भेज रहा है। ब्लीचिंग ऑफ कोरल, बेटा कोरल रीफ, यहाँ पे कोरल कहाँ दिख रहा है? व्हाइट कलर का होता है ना कोरल रीफ, अगर उसका ब्लीचिंग हो गया होता। नहीं, देखिए इसीलिए कभी-कभी ऐसे सवाल भी आते हैं जो एक्वा रेजिया तो सोल्यूशन है, जो कि मैनग्रोव्स भी नहीं है, नहीं नहीं मैनग्रोव्स भी नहीं, मैनग्रोव्स पेड़ मतलब ज़मीन पे होता है, एक्वा वॉर्म भी नहीं है। तो ऐसे सवाल भी आते हैं कि जैसे मान लीजिए अगर बोला जाएगा कि एक जंगल जो कि समुद्र में है, तो उस समुद्र के जंगल को आप क्या कहिएगा? सी वीड भी नहीं है। चलिए देखते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? केल्प फॉरेस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? K E L P, kelp forest, ठीक है। तो क्या होता है, क्या होता है सुनिएगा। अब ना केल्प फॉरेस्ट भी losing unique traits due to climatic change. Climate change हो रहा है, बहुत ज़्यादा वायु प्रदूषण हो रहा है, जल प्रदूषण हो रहा है और जलवायु में परिवर्तन आ रहा है, तो इसके कारण अकॉर्डिंग टू एक नया स्टडी निकला है, ठीक है, केल्प फॉरेस्ट। आप लोग सोचते होंगे मैम द हिंदू कैसे पढ़े, बड़ा खतरनाक चीज़ है। कोई खतरनाक चीज़ नहीं है, अगर इस सेशन में आप रेगुलर रहेंगे तो PIB, the Hindu, Chintu questions, Mintu questions, परसों के क्वेश्चन, बरसों के क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस रिवाइज हो जाएंगे। बस क्लास में रेगुलर रहिएगा, कोई भी ऐसा न्यूज़ नहीं होगा जो आपको नहीं पता होगा। तो आज आप समझ गए कि केल्प फॉरेस्ट क्या होता है कि बड़े बड़े ब्राउन एल्गी और सी वीड। तो जैसा आपने फोटो देखा यहाँ पे ब्राउन एल्गी और सी वीड चलते हैं, इनको हम क्या कहते हैं? इनको हम केल्प फॉरेस्ट कहते हैं। अभी क्यों न्यूज में है? क्योंकि ये भी खत्म हो रहे हैं भाई, इंसान बड़ा खतरनाक जानवर है, ये क्या करता है कि देखिए हर चीज को तबाह कर रहा है, ठीक है। तो केल्प फॉरेस्ट भी खत्म हो रहा है। ये अंडर वाटर होते हैं, तो क्या होते हैं? They are under water ecosystem formed in shallow water by dense grown of several different species. तो अब ये भी ध्यान रखिएगा कि ये शैलो वाटर में है, ये बहुत ही ज्यादा गाढ़े पानी में नहीं है, बहुत ही ज्यादा डेप्थ में नहीं है। जो छलछला पानी होता है, जो कम डेप्थ का पानी होता है, उसमें ये है, ठीक है। तो can also persist at lower altitude. Lower altitude का मतलब क्या हुआ? तो जैसे ये दुनिया है, ठीक है, यहाँ पे बीच में इक्वेटर है, तो ये इक्वेटर के पास जो एल्टीट्यूड है वो लोअर है, उसके बीच में जो है मिडिल है, और ये जो है बाद में ये हायर एल्टीट्यूड है, ठीक है। तो lower altitude aided by cold water upwelling, तो जहां पे ठंडा ठंडा पानी आता है वहां पर डीप पानी में रेफ्यूजिया में ये क्या होते हैं कि ये उग जाते हैं, ठीक है। चलें, तो ये केल्प है। अब इसके कीस्टोन स्पीसीज हैं। कीस्टोन स्पीसीज का क्या मतलब होता है कि जब पूरा वहां का जो फूड सिस्टम है, फूड वेब है, फूड पिरामिड है, जैसे घास को खाएगा ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को खाएगा मेढक, मेढक को खाएगी, मेढक को कौन खाता है, मेढक को खाएगा कौन, सांप। तो ये क्या है, एक तरह का एक तरह का फूड पिरामिड है, है ना। तो की स्टोन स्पीशीज क्या होते हैं, जो उस फूड पिरामिड को बचा के रखते हैं। तो अगर मान लीजिए वहां पे पेड़ पौधा नहीं होगा, ब्राउन एल्गी नहीं होगी या सीवीड नहीं होगा, तो वहां का पूरा इकोसिस्टम खराब हो जाएगा। तो ये जो हम आपको समझाएं वो यही समझाने के लिए था कि अगर पूछा जाएगा कि ब्राउन एल्गी, ग्रीन एल्गी या सीवीड मिलकर मिलकर क्या बना रहे हैं, मिलकर जंगल बना रहे हैं, कहाँ पर, तो समुद्र के अंदर। तो उसको किस तरह का जंगल बोला जाएगा, तो उसको आप लोग बोलिएगा कि ये तो केल्प फॉरेस्ट है, K E L P, kelp forest है, ठीक है। हाँ हाँ, सांप को ईगल खाएगा, बिल्कुल बात सही है, ईगल मर जाएगा तो उसको बहुत सारे बैक्टीरियाज खा जाएंगे, है ना, डाइट्रस खा जाएंगे और ये फूड सर्कल चलता रहेगा। बहुत बढ़िया। चलिए, अच्छा एक और बात आपको पता है क्या, टेन परसेंट रूल, ये भी आते, देखो इन्वायरमेंट हमको पता है, ये क्वेश्चन का आंसर आपको पता है, इन्वायरमेंट आजकल बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया है, इन्वायरमेंट से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो टेन परसेंट रूल आपको पता है क्या होता है, देखिए हम एक बार में समझा दे रहे हैं आपको, प्लीज थोड़ा सा ध्यान से सुनेंगे। जैसे कि मान लीजिए ये घास हम उगा रहे हैं, ठीक है, घास उगाने नहीं आ रहा है हमको, हाँ तो घास उग गया है, ठीक है। अब देखिए घास को मान लीजिए एक प्यारी सी हिरन रहती है, हिरन बनाने का जो कला है वो मेरे अंदर बिल्कुल नहीं है, तो ये हिरन है, इसका पैर लंबा लंबा है तो ये हिरन है, समझ जाइए, और ये स्माइल कर रही है, ठीक है, इसका सींग भी है। चलिए, तो ये हिरन है और हिरन को कौन खाएगा, हिरन को कौन खाएगा, तो हिरन को एक बहुत बड़ा सा लायन खा जाएगा, ठीक है। लायन जो है ये हिरन को एकदम देख के डरावना लग रहा है ये, और ये हिरन को कौन खाएगा, इसका पैर छोटा है, ये इसको खा जाएगा, ठीक। और हिरन किसको खा रही है, हिरन घास को खा रही है, है ना। ये बात एलियन नहीं है, हिरन है, प्लीज ऐसे मत करो। तो अब टेन परसेंट रूल ये कहता है कि मान लीजिए मान लीजिए कि हिरन में सौ कैलोरी एनर्जी है, मान लो, ठीक है, और लाय और लायन ने क्या किया, एक हिरन खाया, तो लायन को कितना एनर्जी मिलेगा, लायन को कितना एनर्जी मिलेगा, सौ कैलोरी मिलेगा? नहीं, सौ कैलोरी नहीं मिलेगा, लायन को एनर्जी मिलेगा सिर्फ दस कैलोरी, सिर्फ दस कैलोरी। तो जब भी कोई किसी चीज़ को खाता है, हाँ टेंथ के एनवायरनमेंट के क्लास में दिया हुआ है एनसीईआरटी में, ठीक है, तो उसका सिर्फ दस परसेंट एनर्जी ही उसको मिलता है। तो मान लीजिए अगर लायन को सौ कैलोरी एनर्जी चाहिए तो इसके लिए उसको कितना कितना खाना पड़ेगा हिरन, तो उसको टोटल दस हिरन खानी पड़ेगी, समझ रहे हो, क्योंकि एक हिरन के पास सौ कैलोरी एनर्जी है और उसने एक हिरन खाई तो उसको सिर्फ दस कैलोरी एनर्जी मिली। तो इसीलिए अपने प्रोटीन के सिस्टम को, जैसे जिम वाले लोग प्रोटीन शेक पीते हैं, तो अपने सिस्टम को मेंटेन करने के लिए हर एक जानवर जो ऊपर रहता है फूड पिरामिड में, फूड पिरामिड समझते हैं ना कि जैसे ये हो गया आपका आ, ये हो गया आपका क्या प्रोड्यूसर, फिर ये हो गया आपका फर्स्ट कंज्यूमर, सेकंड कंज्यूमर, जो सबसे ऊपर रहेगा, जितना ऊपर रहेगा उसको उतना ज़्यादा खाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए प्रकृति भी क्या करती है कि हिरन की तादाद ज़्यादा रखती है, शेरों की तादाद कम होती है, ताकि कम शेर जो है वो ज़्यादा हिरन खा सके, है ना। तो इस तरह से बैलेंस चलते रहता है और यही इकोसिस्टम है, यही फूड पिरामिड है। The interaction between living and non living thing in a surrounding is known as environment and the interaction between the living things in a surrounding is known as ecology. Ecology and environment बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट हो गया है आपके एग्जाम्स के लिए। चलिए, तो ये सारा कहानी पर समझ गए हम, टेन परसेंट रूल भी समझ गए। और इसी एक और चीज़ बता देते हैं, इसी में बायोमैग्निफिकेशन भी आ जाता है। अब बायोमैग्निफिकेशन का क्या मतलब है, अब तुम लोग तो एकदम आदमखोर, मतलब आदमखोर सॉरी, तो you all are non vegetarians, तो आप लोग खाते हैं क्या, आप लोग खाते हैं आ, क्या बोलते हैं, चिकन, है ना, चिकन लवर्स। तो चिकन के मान लीजिए कि चिकन को कोई बीमारी हो गई, ठीक है, चिकन ने खा लिया पाड़ा, पाड़ा समझते हो, मरकरी खा लिया मान लीजिए, तो चिकन ने मरकरी खा लिया और तुमने चिकन को खा लिया, तो चिकन का मरकरी तुम्हारे अंदर आ गया और तुम तो अपने अपने भूख के लिए दस चिकन खा लोगे, तो दस चिकन का पाड़ा तुम्हारे अंदर आ गया। तो जो सबसे ऊपर वाले, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे उसके बॉडी में बायोमैग्निफिकेशन ज्यादा आता रहेगा। अब जैसे कि मान लीजिए कि इसको कोई बीमारी था, बीमारी को हम ब्लू कलर से दिखाते हैं, तो थोड़ा सा इसको बीमारी था, है ना, और ये शेर जो है वो दस बार ऐसे ऐसे हिरन को खा गया, तो शेर को ज़्यादा बीमारी हो जाएगा। अब कोई शेर को खड़ा खा गया कोई जानवर, मान लीजिए ऐसा हो गया, तो उसको और ज़्यादा बीमारी हो जाएगा। तो यही चीज़ जो है कि एक बीमारी छोटे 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 करते करते पूरे फूड सर्कल में चली जाती है, ये बायोमैग्निफिकेशन कहलाती है। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक और टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्या होता है कि कभी कभी आप लोग देखिएगा मेरे साथ क्या हुआ था, हम बताते हैं अपना। तो हम अपनी नानी घर गए थे, ठीक है, तो नानी घर गए थे तो फिर पापा आए थे हम लोग को लेने के लिए, और उसके बाद क्या हुआ कि हम ग्रीन, हम बहुत छोटे थे, ग्रीन कलर का फ्रॉक पहने हुए थे, ग्रीन एकदम जो पत्ता वाला ग्रीन होता है वैसा ग्रीन।
और आ, आ, हम लोग को बोला गया कि आप यहीं पे रुकिए और वहाँ पे ट्रेन था तो हम आते हैं, पापा बोले कि ट्रेन से आते हैं पूछ के, ठीक है। तो वहाँ पे वो गए, तो हम तो ज़्यादा ही हीरो बनने लगते हैं, तो हम क्या किए कि एक कदम आगे चले गए और हम सीधे चले गए नीचे, ठीक है। और कोई हमको नहीं देख पा रहा था क्योंकि मेरा फ्रॉक भी हरा कलर का था, हम रबर बैंड भी हरा कलर का लगाए हुए थे और पूरा नीचे यूट्रोफिकेशन हुआ हुआ था। यूट्रोफिकेशन क्या होता है? तो हाँ, तो मतलब ट्रेन से टीटी से पूछ गए, वो कुछ गए थे उधर, तो हम भी बोले नहीं हम भी जाएंगे, और सीधे नीचे चले गए, ठीक है। हाँ ठीक है, तुमको मेरा नानी घर भी पता, हम समझ गए। तो उसके बाद क्या हुआ कि सबको हमको ढूंढने लगा कि कहाँ गई कहाँ गई, और हम तो नीचे चले ही गए थे। तो वो दलदल नहीं था, ये वो thank God दलदल नहीं था, नहीं तो आज मेरी जगह कोई और क्लास ले रहा होता। खैर, तो बेसिकली एक तालाब जैसा था, तालाब के ऊपर में बहुत सारा पेड़ पौधा उगा हुआ था। तो पेड़ पौधा क्यों ऐसे, क्यों काई जैसा जम जाता है तालाब के ऊपर? क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स आप लोग दे देते हैं, है ना। तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे कपड़ा साफ हो रहा होगा या कोई जो है अपना सुबह सुबह आके काम तमाम कर दिया होगा वहाँ पे, तो उस कारण से पेड़ पौधा जो है वो तालाब की सतह पे उग जाता है। इस चीज़ को हम यूट्रोफिकेशन कहते हैं, है ना, यूट्रोफिकेशन कहते हैं। और इसके कारण क्या होता है कि जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी सनलाइट होता है, ऑक्सीजन होता है, वो पेड़ के, पेड़ का ही सतह, ऊपर वाला सतह उसको ऑब्जर्व कर लेता है और नीचे मछलियों को नहीं मिल पाता ऑक्सीजन और मछलियाँ मर जाती हैं। लेकिन हम बच गए क्योंकि हम हाथ एक बार में ऐसे ऊपर किए और फिर हमको ऐसे हाथ पकड़ के खींच लिया गया बाहर, तो हम फिर निकल गए। लेकिन उसके बाद जो मेरा धुलाई हुआ, खैर। तो ये है क्रिस हिपकिंस, इन्होंने 41 प्राइम मिनिस्टर ये बन गए हैं, 41 प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। देखिए ये प्राइम मिनिस्टर कहाँ पे बन गए यार? न्यूजीलैंड नाम का एक देश है, ऑस्ट्रेलिया के नीचे एक छोटा सा देश है, बड़ा प्यारा सा देश है, तो वहां पर न्यूजीलैंड नाम का देश है और यहाँ पे ये प्राइम मिनिस्टर बन गए। उसके पहले जो प्राइम मिनिस्टर थी ना, हमको बड़ी पसंद थी, तो जैकिंडा आर्डन बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेडी ये थी और ये प्राइम मिनिस्टर थी, और अब इनको हराकर इन ये बन गए हैं। देखिए इनका चेहरा बड़ा क्यूट सा है, क्रिस, क्रिस हिपकिंस इनका नाम है। चलिए नेक्स्ट आप देखेंगे एरो शो, एरो शो यहाँ पे इतना सारा लगा हुआ है ना फ्लाइट्स वगैरह। तो एक बच्चा बोला कि मैम बाद में फोटो मत दिखाया कीजिए, क्वेश्चन के साथ ही फोटो दिखाया दिया कीजिए। तो हम सोचे कि उनका बात मान लिया जाए, डर गया था हम। तो यहाँ एरो शो की बात चल रही है। एरो शो, एरो इंडिया कहाँ होता है? देखिए हर बार ये बेंगलुरु में होता है, हम भी इस ज़माने से पढ़ा रहे हैं और जब भी पढ़ाते हैं बेंगलुरु में ही होता है। तो ये the runways of billion opportunities, इस बार का इवेंट है कि रनवे करेंगे कहाँ पे, तो बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है वहाँ रनवे करेंगे। अब है ट्रोपेक्स। ट्रोपेक्स जो है ये क्या है? ये बहुत बड़ा एक्सरसाइज है। ट्रोपेक्स एक एक्सरसाइज है और ये ट्रोपेक्स जो है ये इंडियन नेवी द्वारा करवाया जाता है। इसको आपने याद रखना है, इंडियन ओशन में इंडियन नेवी ट्रोपेक्स एक्सरसाइज करती है और ये ये कब करती है? तो once every two year, biennial exercise है, दो साल में एक बार ये ट्रोपेक्स एक्सरसाइज होता है। Which country team has become number one ODI team in ICC? ये भी बहुत बड़ा न्यूज हो गया। तो कौन सी ऐसी टीम है, क्या ये हमारी टीम है क्या? अच्छा एक बात बताओ, जब हम सेशन अच्छा से पढ़ाते हैं, सब चीज़ तुम लोग अच्छा से बुझ जाते हो, मेरे वास्तविक जिंदगी को भी आप लोग कभी-कभी सुन लेते हैं, है ना, दुख दर्द हम अपना बता बता देते हैं, तो मज़ा तो आ ही जाता होगा यार सेशन में, टीआरपी भी है। तो एक बार थोड़ा लाइक कर, हाँ थैंक यू करण कुमार, तो एक बार थोड़ा सा सेशन को लाइक भी कर दीजिए। लाइक कम रहता है, हमको नहीं पता है क्यों, बुझ जाते हो, ठीक है। तो ठीक है, तो आईसीसी में देखो यार, इसमें कोई डाउट ही नहीं, अपनी टीम बेस्ट है, है ना, अपनी टीम बेस्ट है, अपनी टीम नंबर वन है। और अभी हम लोगों ने न्यूजीलैंड को एकदम धोबी पछाड़ दे दिया, उसके बाद तो हम बेस्ट हो ही गए, ठीक है। Who has been selected as ICC T twenty T twenty cricketer of the year? तो क्रिकेटर ऑफ द ईयर कौन बना है? टी ट्वेंटी वाले, ठीक है। टी ट्वेंटी वाले क्रिकेटर ऑफ द ईयर कौन बने हैं? तो ये इनका नाम है सूर्य कुमार यादव। नया नया नाम आ रहा है, बहुत सारा बच्चा जो है नया नया एकदम क्रिकेटर बन के एकदम, सोचिए एक ही बार में गरीब लोग जो हैं, है ना, उनके बच्चे लोग बन रहे हैं ऐसे बड़े बड़े क्रिकेटर, पैसा दे के दिमाग नहीं फिर जाता होगा एक ही बार में। खैर, तो who has been awarded as ICC T twenty women cricketer of the year? तो ये ऑस्ट्रेलिया की लग रही हैं कपड़ा देख के ही, तो स्मृति मंधाना तो हो नहीं सकती हैं, तो ऑस्ट्रेलिया की तहिला मैग्राथ है, इनका नाम है तहिला मैग्राथ, ये T twenty women cricketer of the year है, ठीक है। चलिए, तहिला तह, तहलिया तहलिया मैग्राथ, <laughs> ये तो भोजपुरी नाम लग रहा है तहलिया। खैर, तो the first Indian stack developer conference, तो देखिए आप लोग के, अब हमको नहीं लगता कि कोई भी ऐसा घर होगा जिसमें आपका भाई बहन कोई बीटेक ना हो, होगा ही, तो वो लोग कंप्यूटर साइंस भी कभी सुने ही होंगे, है ना, बहुत सारे लोग कंप्यूटर साइंस वाले ही होंगे। तो उसमें बहुत सारा चीज़ होता है, बैक एंड डेवलपर होता है, स्टैक डेवलपर होता है। तो उसी तरह से ये स्टैक डेवलपर का एक कॉन्फ्रेंस हो रहा है, और ये कॉन्फ्रेंस कहाँ हो रहा है? तो ये दिल्ली में हो रहा है, ठीक है। तो इंडिया के जितने भी स्टैक डेवलपर्स हैं वो न्यू दिल्ली में आएंगे कॉन्फ्रेंस के लिए। Who has been appointed as the CEO of Tata Trust? Tata Trust के सीईओ कौन बने हैं ये आप बताइएगा जरा सा, है ना। तो टाटा ट्रस्ट के जो सीईओ है इनका नाम है सिद्धार्थ शर्मा। शर्मा जी का बेटा है, मतलब शर्मा जी के बेटे तो नहीं लग रहे, खुद शर्मा जी ही लग रहे हैं, ठीक है। तो खुद शर्मा जी जो हैं वो शर्मा जी सिद्धार्थ शर्मा ये बन चुके हैं टाटा ट्रस्ट के सीईओ। और अपर्णा उपालूरी ये टाटा ट्रस्ट की सीईओ, मतलब टाटा एज टाटा ट्रस्ट सीईओ बनी, सीओओ बनी है। तो सीईओ और सीओओ दोनों चीज हमने आपको बता दिया यहाँ पर, ठीक है। चलिए, अब एक जेपी मॉर्गन नाम का भी कंपनी है, JP Morgan Chase and Co, Chase and Co, ठीक है। तो इसके भी सीईओ बने हैं, बहुत बड़ा कंपनी है, इसमें भी बहुत लोग का होता है ऐसे प्लेसमेंट वगैरह। तो यहाँ पे देखिएगा RBI has given its approval. हम लोग जब कॉलेज में थे तो ये सब कंपनी आता था।
तो यहाँ पे देखिएगा प्रभाव देव सिंह जी जो हैं ये बन गए हैं, प्रभाव देव सिंह ये बने हैं सीईओ जेपी मॉर्गन के। ठीक, चलिए रिनाउंड आर्किटेक्ट बालकृष्ण विट्ठल दास दोषी जी का निधन हो गया है। तो विट्ठल दास दोषी का निधन हो गया है और ये इनको पद्म भूषण अवार्ड से पुरस्कृत किया गया था, नवाजा गया था। आपने बताना है कि पद्म भूषण अवार्ड इनको किस साल मिला था। तो इनको पद्म भूषण अवार्ड कब मिला था, किस साल मिला था, ये आप मुझे बताइएगा, क्योंकि ये हम आपको नहीं बताएंगे, ये आप मुझे सर्च करके बताइएगा, इतना आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। ठीक, चलिए अगला सवाल आप देखेंगे। देखो कश, ये पश्मीना शॉल के बारे में है। पश्मीना शॉल के बारे में हम तुमको इसलिए पढ़ाना चाहते हैं क्योंकि अभी जब हम लोग की ट्रिप, आपको पता होगा शिमला गए थे हम लोग, तो हम ना वहाँ से एक बहुत अच्छा पश्मीना शॉल लिए, ठीक है। लेकिन जब हम अपने घर की औरतों को ये शॉल दिए तो हमको अच्छा खासा सुनने को मिला, क्योंकि ना ही वो शॉल असली में पश्मीना निकला और जो भी पैसा हम दिए वो एकदम मजाक हो गया मेरे साथ। तो आप लोग भी सोच समझ के खरीदिएगा तो गलती ना हो, इसीलिए हम आपको बता रहे पश्मीना का मतलब, ठीक है। तो देखिए पश्मीना क्या होता है, ये एक बेसिकली क्या है, पश्मीना, पश्मीना एक बकरी होती है, ठीक है। तो बेसिकली इसका बात सुनिएगा, the French empress Josephine, Josephine who was given a Kashmiri cannon shawl, cannon shawl by her husband. तो जोसेफिन को, जोसेफिन को उनके पति जो कि नेपोलियन थे, उन्होंने एक शॉल दिया और ये शॉल जो है वो कश्मीर का शॉल था और वो शॉल जो है कश्मीर के शॉल, इसका नाम था पश्मीना। तो ओरिजिनल पश्मीना ये बकरी है और इसी का जो ऊपर का आपको दिख रहा है कवर, इसी से हम पश्मीना शॉल बनाते हैं। तो टर्म जो है पश्मीना, पश्मीना ये एक पर्शियन यानी कि ईरानियन शब्द वुल, पश्म, पुष्म यानी कि हम ऊन जिसको कहते हैं। ऑल क्लास अबाउट, ठीक है ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो यहाँ पे देखिएगा कि ऊन को हम क्या कहते हैं, ईरानी में पश्मीना कहते हैं और इसको जीआई सर्टिफिकेट दिया गया, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन सर्टिफिकेट दिया गया, कश्मीर रीजन में इसको दिया गया है सर्टिफिकेट। और क्योंकि due to the high quality of wool use by labour intensive, इसमें बहुत सारे मजदूरों का काम लगता है, process required to make each individual piece pashmina shawl. तो पश्मीना, पश्मीना शॉल ये क्वाइट एक्सपेंसिव होता है, तो अगर तुमको दो सौ रुपये में कोई पश्मीना शॉल देगा तो समझ जाना कि तुम्हारा मजाक बनाया जा रहा है, ठीक है। और ये कौन सी भेड़, कौन सी भेड़ या कौन सी बकरी का होता है, तो ये चांगथांगी, चांगथांगी बकरी का होता है। चांगथांगी बकरी कहाँ मिलती है, तो लद्दाख में ये मिलती है। चांगपा ट्राइब, चांगपा ट्राइब नाम का एक ट्राइब होता है लद्दाख का, और ये चांगथांगी बकरी को हार्वेस्ट करके उसका जो ऊपर का रुई है वो निकाल कर क्या बनाता है, पश्मीना शॉल बनाता है, ठीक है। तो इसीलिए पता होना चाहिए। और वो बकरी थी, ये बकरी नहीं है, ये एक तरह की हिरन है। तो हिरन, सिर्फ हिरन को का भी बहुत सारा प्रजाति है। अब सलमान खान की जो फेवरेट हिरन है वो अलग है, हम लोग जो हिरन देखते हैं वो अलग है, ये हिरन अलग है। तो ये हिरन का नाम है शाहतोष। ये हिरन क्या है? शाहतोष है। इसको हम इसको हम टिबेटी चीरू भी कहते हैं, ठीक है। तो इसका भी वुल बनता है और अब ये एंडेंजर्ड चली गई है। जब बोलोगे बहुत सारे हिरन को एक साथ क्या बोलेंगे, अलग अलग प्रजाति की, तो एंटीलोप्स कहते हैं। एंटीलोप्स, एंटीलोप्स में हिरन अलग है जिसको आप डियर कहते हैं, राम जी वाली, ब्लैक बग अलग है, सलमान जी वाली, है ना। ये शाहतोष है, ये अलग है। तो शाहतोष को हम तिब्बतियन चीरू कहते हैं। तो हम सोचे कि आज भेड़ बकरी भी तुमको दिखाई दे, ठीक है। तो और कुछ क्वेश्चंस पे देखते हैं अभी। सुंदर है ना? हाँ ठीक है। आर यू मैरिड? तुमको लगता है, लग रहा है अभी अगर मैरिड होते तो सुबह सुबह आप किसी नाश्ता वाश्ता बना रहे होते कि तुमको Current Affairs पढ़ा रहे होते? हाँ ठीक है। <laughs> तो PepsiCo Foundation and Care has launched a program, She Feeds the World. She feeds the world in the in which state? तो she feeds the world, वो दुनिया का पेट भरती है। ये पेप्सिको फाउंडेशन ने बनाया है और ये उत्तर प्रदेश और ये बेसिकली वेस्ट बंगाल में ये शुरू किया गया है, she feeds the world, और ये पेप्सिको द्वारा स्टार्ट किया गया है। पद्मश्री अवार्डी, पद्मश्री अवार्डी प्रभा बहन, प्रभा बहन सोबाग चंद शाह, सोबाग चंद शाह, ये 92 इयर्स की हैं और ये क्या थी? तो ये बेसिकली देखिए पद्मश्री अवार्डी, ये सोशल वर्कर थी, सोशल वर्कर। इस बार हमको बहुत अच्छा लगा पढ़ने के बाद, पूरा डिटेल में हम पढ़ें ये 91 लोगों जिनको पद्मश्री अवार्ड मिला। तो बहुत सारे लोग हैं जो आम इंसान हैं, मतलब इवन सांप पकड़ने वाले लोग को भी मिला है, जो डॉक्टर फ्री में इलाज करते हैं, बिहार के भी डॉक्टर थे उसमें, तो उनको भी दिया गया है पद्मश्री अवार्ड। तो ये अच्छी बात है कि बहुत आम लोगों को भी मिला है, उनका नाम जिस जिनका नाम आपने कभी नहीं सुना होगा उनको भी मिला है, है ना। को ऐसे तो तुम लोग पढ़ते लिखते नहीं हो, जो फेमस है उनका भी नाम तुम लोग कहाँ ही सुनते हो, खैर। तो अब book title coaching beyond, coaching beyond, ज़्यादा ज़्यादा बेइज्जती कर दी है, पता चला जिस दिन हम मिले तुम लोग हमको सही में कूट दोगे। नहीं नहीं, तुम लोग पढ़ते हो, बिल्कुल पढ़ते हो, बहुत अच्छा नंबर भी लाते हो और बहुत जल्दी तुम लोग का एडमिशन, मतलब एडमिशन बोल रहे हैं, नौकरी लग जाएगा, अच्छे नौकरी में एडमिशन हो जाएगा, राइट। तो ये बहुत अच्छी बात है। चलिए तो अब देखेंगे coaching beyond my days with Indian cricket team. तो इंडियन क्रिकेट टीम के साथ इनका दिन कैसा रहा, पूरा दिन नहीं पूरा जर्नी कैसा रहा, कौशिक एंड रामकृष्ण श्रीधर ने ये किताब लिखी है, ठीक है, आर श्रीधर और कौशिक ने। Which Indian movie has been nominated for the best documentary short for Oscar Awards? तो ऑस्कर अवार्ड के लिए कौन सी छोटी सी इंडियन मूवी गई है ये आपने बताना है मुझे। तो ये कौन सी मूवी है ये आप बताइएगा।
क्या नाम है इसका? तो 41 मिनट की एक शॉर्ट कार्तिकी गोंसाल्विस की मूवी है जिसका नाम है एलिफेंट विस्पर्स। एलिफेंट विस्पर्स ये मूवी जो है, बड़ा नाम सुन के हमको अच्छा लग रहा है, है ना। तो ये मूवी को देखा जाएगा, हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो ऑस्कर अवार्ड को एकेडमिक्स अवार्ड भी कहते हैं। अगर कोई बोलेगा you know the movie has been nominated for the academic awards, तो उसका अंग्रेजी सुन के डरिएगा मत, एकेडमिक अवार्ड यानी कि ऑस्कर अवार्ड। चलिए, तो which ministry has organise six day mega event Bharat Parv. तो छह दिन तक हम भारत पर्व मनाने वाले हैं लाल किला पे। तो लाल किला पे हम भारत पर्व मनाएंगे। भारत और पर्व दोनों साथ में लिखा गया है, तो ये टूरिज्म मंत्रालय द्वारा मनाया जाता है, राइट। तो टूरिज्म मंत्रालय जो है, टूरिज्म मंत्रालय होगा कि कल्चरल मंत्रालय होगा, ये सोच के बताइएगा तो जरा। तुम लोग भी कुछ कुछ बीच में होमवर्क किया करो, ऐसे मत करो कि एकदम सब चीज प्लेट ही में मिलेगा, थाली में पड़ोस के नहीं मिलेगा, थोड़ा थोड़ा मेहनत भी करिएगा आप लोग, है ना। Union minister has launch you win, you win, you win, तुम जीत गए। तो ये प्लेटफॉर्म ताकि किस चीज का डिजिटल रिकॉर्ड रखा जाए, ताकि जितना भी वैक्सीन पड़ा है ना उसका डिजिटल रिकॉर्ड रखा जाए, ये यूनियन मिनिस्टर जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने बोला है, ठीक है। अब एक और हैं जिनका निधन हो चुका है और ये वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं। हम ऐसे मजाक में नहीं बोल रहे हैं, प्लीज़ थोड़ा वो सीरियसली लेना, लेकिन हमको ऐसा लगता है ना कि ठंड में बहुत लोगों का डेथ होता है, तो अगर आपके घर में कोई ऐसे हैं जिनको हार्ट का इशू है, ठीक है, तो ब्लड प्रेशर का इशू है अगर, तो ठंड में उनका थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखिएगा। कोशिश ये कीजिएगा कि उनको अगर बीपी का दवाई लेते हैं तो देखो तुम ही लोग कल के नागरिक बनने वाले हो, तुम ही लोग को गवर्नमेंट नौकरी लगेगा, तुम ही लोग देश का जो टोटल सिस्टम है उसको चेंज करोगे, बेहतर बनाओगे। तो अपने घर से शुरू करिएगा आप लोग ये चीज़। और अगर किसी को बीपी है तो को, आप देख लीजिए अपने दादा दादी या इवन मम्मी पापा को भी हो सकता है, तो बहुत कम एज में होने लगा है, उनको सही टाइम पे मेडिसिन मिल जाए। और वो सुबह में, डायबिटीज़ और बीपी ये दोनों चीज़ बहुत कॉमन हो गया है, सुबह में पहले उनको कुछ खिलाना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, भले वो ना नुकुर करे, लेकिन एकदम मेरा, मेरा क्लास सुना देना तुम लोग कि सुबह में आप लोग प्लीज़ सबसे पहले उठ के ब्रश करके या बिना ब्रश के, ब्रश बाद में कर लीजिएगा, तो कुछ खा लीजिए। अगर मम्मी बोलेगी कि नहीं पूजा पाठ करके ही खाएंगे, तो उनको थोड़ा कन्विंस करना आपका काम है कि नहीं पूजा पाठ करना, मतलब करिएगा पूजा पाठ, लेकिन भगवान जी थोड़ी बोलते हैं कि नहीं आप लोग अपना हेल्थ पे रिस्क लेके पूजा पाठ कीजिए। तो पहले खा लीजिए, दवाई खा लीजिए, उसके बाद अपना दिनचर्या स्टार्ट कीजिए, क्योंकि ब्रेकफास्ट करना बहुत ज़रूरी है। फास्ट हो गया ना, रात में खाया होगा उन्होंने आठ नौ बजे दस बजे, और उसके बाद अब सुबह बारह घंटे का अंतराल हो गया, राइट। चलिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे बादरा अली जोफे, तो बादरा अली जोफे, और एग्जाम्पल दे दीजिएगा, देखिए गाम्बिया के वाइस प्रेसिडेंट थे, इनका निधन हो गया, सिक्सटी फाइव ईयर्स ओल्ड थे ये, और ये एजुकेशन मंत्री भी रह चुके हैं गैम्बिया के। नेक्स्ट आप देखेंगे chairman of Amul, chairman of Amul, हाँ, तो कौन बने हैं, who has been appointed chairman and of Amul? तो इनका नाम क्या है देखेंगे, शामाल, शमाल भाई, शामल भाई बी पटेल, शामल भाई बी प-, पटेल, ये अमूल। अच्छा, अमूल का फुल फॉर्म तुम लोग कभी सोचे हो कि क्या है? अमूल का भी फुल फॉर्म है, नहीं सोचे हो तो सोच के बताना, ठीक है। हाँ, आनंदा से शुरू होता है, ठीक है, आनंदा एक जगह है गुजरात में। Which bank has introduced Vikram credit card for soldiers? तो एक बैंक है जिसने क्या किया है, क्रेडिट कार्ड सोल्जर्स के लिए निकाला है। ये देखिए विक्रम क्रेडिट कार्ड है, और ये कौन सा बैंक है? ये बैंक ऑफ बड़ौदा है। विक्रम क्रेडिट कार्ड, ये रुपए क्रेडिट कार्ड है, ये सोल्जर्स के लिए है। अमर एकुशी बोई मेला, ठीक है, अमार इकुशी बोई मेला, ये biggest and longest, uh, book fair है, ये बांग्लादेश में है। ये कहाँ पे है? तो बांग्लादेश में बहुत बड़ा, बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? शेख हसीना है। बहुत बड़ा सा बुक फेयर स्टार्ट किया गया है। अब ये छोटा सा बच्चा है, इसका उम्र बताना है, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन है। तो टेडी हॉब्स हैज बीन, बड़ा क्यूट लग रहा है ना, has been named the Britain's youngest Mensa member. Mensa member क्या होता है? ये छोटा सा बच्चा का उम्र जो है वो आप गेस कीजिए, 10 साल का है, 5 साल का है, 4 साल का है कि 3 साल का है, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। और देखो अब तुम लोग हमको एक और बात बताओ यार, एग्जाम की तैयारी चल रही है नहीं चल रही है? एग्जाम की तैयारी चल रही है कि हंसी मजाक में जिंदगी बीत रही है? पीछे छूट जाइएगा फिर कैसे पढ़िएगा? तो एग्जाम की तैयारी बिल्कुल कीजिए। अड्डा 24/7 का आप ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। अगर लगता है कि मैम आपसे पढ़ना है, मज़ा आ रहा है हमको पढ़ने में, बाकी हम history, polity, geography, economics, current affairs, है ना, ये सब चीज़ आपसे पढ़ना चाहते हैं, आपकी पूरी टीम के साथ पढ़ना चाहते हैं, हमको अपना मैथ्स कंप्लीट करवाना है, रीजनिंग कंप्लीट करना है, इंग्लिश या हिंदी जो भी आपने लिया होगा उसको ठीक करना है, टेक्निकल सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हैं सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, तो उसको ठीक करना है, तो आप जल्दी से क्या करेंगे, लैपटॉप ऑन करेंगे या मोबाइल में अड्डा 24/7 का ऐप इंस्टॉल करिएगा, उसको ऑन कीजिएगा और फटाक से इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते ही ये जो है दुनिया आपके सामने खुल जाएगी। ऑल कोर्सेज में आप आइएगा, जिस भी एग्जाम के अन-, के लिए आपके मन में श्रद्धा भक्ति है, लगता है कि भाई ये एग्जाम तो हम निकाल के ही रहेंगे, आर या पार वाली बात है, या तो एग्जाम नहीं या तो हम नहीं, और ये एग्जाम निकाल कर बस जल्दी से अपने लाइफ को चेंज कर देना है। और जो भी आप सोच रहे हैं उसको हम, हाँ बिल्कुल पीडीएफ मिल जाएगा बाबू, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है। जो भी आप सोच रहे हैं वो बिल्कुल आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। तो आपने क्या करना है, जैसे मान लीजिए आप डिफेंस, अम, जोश जज्बा आ गया है, डिफेंस की तैयारी करना है, तो डिफेंस में आपको जिस भी एग्जाम की तैयारी करना है कि C D S, F CAT, C A P F, Agniveer, Agnivayu, C A P F, जिस जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं, आपने बस उस एग्जाम पे क्लिक करना है, ठीक है। अब उस एग्जाम में मेरा एकदम सुंदर सा फोटो दिख जाएगा, डबल वैलिडिटी भी दिख रहेगा, क्योंकि हम छः महीने का कोर्स आपको गिफ्ट देने वाले हैं, छः महीने का और यानी कि एक साल का कोर्स आपको मिलने वाला है। आपने बस एग्जाम पे क्लिक करना है और ये एग्जाम तो बोलोगे कि भाई वो सब तो ठीक है मैडम, नौ हज़ार रुपये नहीं है मेरे पास, कोई बात नहीं, आपने बस इस पे बाय now पे या व्यू ऑफर्स पे क्लिक करना है। एक मैं आपको कोड बता देती हूँ, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं आप कोड ज़रूर लगाइएगा वाई तीन सौ बत्तीस, ऐसे ही मत ले लीजिएगा वरना फिर देखो नौ हज़ार नौ हज़ार का कोर्स तुमको करीबन दो हज़ार सत्तर रुपये में मिलेगा, है ना। सिक्सटी नाइन का हिंदी हमको नहीं आता है, उनहत्तर बोलेंगे ना शायद, तो उतने रुपए में आपको मिलेगा। अगर लगता है यार मैम सुनिए सीडीएस भी तैयारी करना है, जीके हम ही पढ़ाते हैं, ठीक है, ऐप पे जीके हम पढ़ाते हैं, सीडीएस का भी तैयारी करना है, सीएपीएफ का भी करना है, एफकैट का भी करना है, अग्निवीर का भी करना है, बीएसएफ का भी करना है, आईटीबीपी का भी करना है, सीएसएफ का भी करना है, आईबी का भी एग्जाम आ गया है, सब चीज़ का हमको तैयारी करना है। अब बताइए, अब बताइए थोड़ी अलग अलग कोर्स लेंगे, दो दो हज़ार का नहीं लेंगे। तो आपने क्या करना है, जैसे मान लीजिए कि C D S F CAT सब सोच लिए हैं, एफ कैट भी सोच लिए हैं, तो एफ कैट का और सी डी एस का साथ में लेने से अच्छा है कि डिफेंस का महापैक ले लीजिए। अब देखिए हम आपको तरीका बताते हैं। मान लीजिए कि आपको लग रहा है कि ये तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का है, नहीं, छः महीने का लेंगे, क्योंकि अभी डबल वैलिडिटी चल रहा है, छः महीने का लेंगे तो छः महीने का फ्री मिलेगा, तो एक साल का मिल जाएगा, तो ये दस हज़ार का मिलेगा, ठीक है। अब इस पर आप कोड लगाइए, कोड तो आपको पता ही है, है ना, मेरा एकदम सुपर डुपर कोड है वाई तीन सौ बत्तीस, सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाता है इस पर। तो बाईस सौ निन्यानवे रुपये में आपको डिफेंस की हर तैयारी का करने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ सिर्फ मेरा लाइव क्लास और पूरी टीम का लाइव क्लास नहीं मिलेगा, इसमें आपको पता है टेस्ट सीरीज भी मिलेगा। देखिए यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज मिलेगा, यानी कि बैठ के पढ़ो और टेस्ट बनाओ। वीडियो जो रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस है, कोई डाउट वाला जो चीज़ होता है ना वो वीडियो क्लासेस में दे दिया जाता है। लाइव क्लास में तो हम लोग सारे टीचर्स जो हैं वो लाइव क्लासेस लेते हैं और ई बुक्स भी मिलेगा, यानी कि पढ़ने के लिए जितना भी चीज़ का इस्तेमाल ज़रूरत होता है वो सब आपको यहाँ पर मिलने वाला है। उसी तरह से जो इंजीनियरिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो गेट इंजीनियरिंग सेक्शन में जाएंगे, डिफेंस वाले गवर्नमेंट जॉब में जाएंगे और डिफेंस पे जाएंगे, इंजीनियरिंग वाले इंजीनियरिंग सेक्शन में जाएंगे। और फिर यहाँ पे भी वही बात है, ssc je और बाकी अलग अलग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो महापैक पे डबल वैलिडिटी का ऑफर चल रहा है। और आपने डिप्लोमा या बीटेक किया है सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल में, तो छः महीने का कोर्स ले लीजिए, सिक्स मंथ प्लस सिक्स मंथ का डबल वैलिडिटी मिल जाएगा। कॉलेज में हो तो वन ईयर का ले लो, दो साल का मिल जाएगा। वाई तीन सौ बत्तीस कोड यूज कर लीजिए और ये आपको चौंतीस सौ करीबन पचास रुपए में है ना, पचास का ना, फोर्टी नाइन का हिंदी भी नहीं आता हमको, ठीक है। और अगर मान लीजिए दो साल का, मान लीजिए आप लोग कॉलेज में हैं, थर्ड ईयर में है, सेकेंड ईयर में है, फोर्थ लास्ट ईयर में है, तो दो साल वाला कोर्स आज बहुत अच्छा है, क्योंकि एक साल का कोर्स है लेकिन डबल वैलिडिटी मंथ एंड है तो डबल वैलिडिटी चल रहा है, तो करीबन चार हज़ार में यार तुमको दो साल के लिए हर एक चीज़ प्रोवाइड किया जाएगा। नॉन टेक का भी, नॉन टेक पूरा पोर्शन हम पढ़ा रहे हैं और टेक का भी पूरा आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ये दो चीज़ें हैं जहाँ पे हम क्लास लेते हैं। आपको पढ़ने का अगर आप में श्रद्धा भक्ति है तो आप बिल्कुल हमारी क्लासेस में आ सकते हैं और पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। मेरी क्लासेस का टाइम मैं बता देती हूँ, तो एक इंजीनियरिंग में एमसीक्यू का बैच होता है जो नौ बजे होता है अभी, उसके बाद डिफेंस में हमारी बैचेस चलती हैं जो कि दस बजे चलती हैं, और एक फाउंडेशन बैच है, बहुत बेसिक फाउंडेशन बैच है, वो एकदम हम ये सोच के पढ़ाते हैं कि ये तुमको कुछ नहीं आता है, ठीक है, तो हम एकदम वैसे पेलियोलिथिक ये होता है, नियोलिथिक ये होता है, वो पढ़ाते हैं, तो वो बहुत प्यार से वो बैच चल रही है, ठीक है। वो गेट इंजीनियरिंग में ssc je में अगर आप जाइएगा, आपने जिसमें भी बीटेक या डिप्लोमा किया हुआ है उसके फाउंडेशन पे क्लिक कीजिएगा। जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रिकल है, तो इलेक्ट्रिकल के अगर आप फाउंडेशन कोर्स, ये फाउंडेशन कोर्स है, ठीक है, इसी में पढ़ाई हो रहा है, ये ग्यारह बजे ये क्लास चल रही है, और यहाँ पे भी आप कोड सेम ही यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल फाउंडेशन बेसिक कोर्सेज हैं। और इतना तो प्रॉमिस है कि इसके बाद जीरो से हीरो बन जाओगे, बोलोगे मैम हम पहले से हीरो हैं, हाँ तो और सुपर हीरो बन जाओगे, ठीक है। तो टू फोर वन फोर रुपीज़ में आपको ये क्लास मिल जाएगी, कोड आपने पता ही है। So all the very best, thank you for the session, और मिलते हैं हम लोग, मिलेंगे तीन बजे मिलेंगे, ठीक है। तीन बजे हम जीके का एमसीक्यू करवा रहे हैं डिफेंस अड्डा पे, और ये आपके हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज, ठीक है। चलिए, thank you for the session, all the very best, जय हिंद।